आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। मैं आपको rscit की पार्ट नंबर एट लेके आया हूँ, जो अभी rscit का एग्जाम होने वाला है। उसमें एट नंबर या एट नंबर का जो लेसन है rscit के, उसके इम्पोर्टेंट नहीं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और जिनमें से दो क्वेश्चन आपको आ सकते हैं इसमें से। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। राजस्थान में नागरिक सेवाओं तक पहुंच, भामाशाह योजना के संदर्भ में डीबीटी का पूरा नाम क्या है? डीबीटी का पूरा नाम होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। सही जवाब में होगा B, direct benefit transfer. rscit में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट होगा टू, ईपीडीएस प्रणाली के संदर्भ में एफपीएस का पूरा नाम क्या है? आया हुआ एग्जाम में क्वेश्चन है और इसका सही जवाब होगा फेयर प्राइस शॉप, बी सही जवाब होगा इसका। क्वेश्चन नंबर थ्री होगा, आधार कार्ड संख्या में कितने अंक शामिल होते हैं? डी बारह होते हैं, बारह। आधार कार्ड के जो अंक होते हैं वो बारह अंक का होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट होगा, एक सामान्य बीमारी के तहत बीएसबीवाई के तहत बीमा राशि क्या है? ए सही जवाब होगा तीस हजार। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की अगर बात करें, एसएसओ सुविधा का मुख्य लाभ क्या है? एसएसओ के मुख्य सुविधा का लाभ है single sign, single login interface है, सही जवाब होगा। बेटर ट्रांसपेरेंसी है, बेटर अकाउंटेबिलिटी है, तो सही जवाब होगा ऑल ऑफ अबव, डी सही जवाब है यहाँ पे। एसएसओ का पूरा नाम क्या है? आया हुआ एग्जाम में क्वेश्चन है, सिंगल साइन ऑन, सही जवाब होगा डी। क्वेश्चन नंबर सेवन है, ईपीडीएस प्रणाली के संदर्भ में बीपीएल का पूरा नाम क्या होता है? बीपीएल का पूरा नाम होता है बिलो पॉवर्टी लाइन। rscit में आया हुआ क्वेश्चन है B. EPDS portal H T T P colon double slash food dot R dot raj dot N I C dot in में कौन सी सुविधा उपलब्ध नहीं है? इसमें भामाशाहों की लिस्ट नहीं होती है, सही जवाब ए होगा। राशन कार्ड का के वितरण का पता भी होता है, राशन कार्ड के आवेदन की स्थिति का ट्रैक भी करते हैं, और एफ ई एस यानी कि फेयर प्राइस शॉप की लिस्ट भी होती है। सही जवाब होगा ए, भामाशाह की लिस्ट नहीं होती है, सही जवाब है ए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करें, ईपीडीएस के संदर्भ में एमएसपी का पूरा नाम क्या है? एमएसपी का पूरा नाम होता है मिनिमम मिनिमम सपोर्ट प्राइस, सही जवाब होगा B, minimum support price. Question number ten होगा, एसएसओ सिंगल साइन ऑन का उद्देश्य क्या है? डी सही जवाब होगा, सहायता डेस्क लागत को कम करता है, ग्राहक संतुष्टि को बेहतर बनाता है और उत्पादकता बढ़ा देता है, सही जवाब होगा डी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट होगा ग्यारह, भामाशाह कार्ड हेतु पंजीकरण किस माध्यम से किया जा सकता है? सी सही जवाब होगा, भामाशाह की वेबसाइट से और ई मित्र कियोस्क से, दोनों से किया जा सकता है। सही जवाब है सी, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट होगा बारह, एसएसओ के माध्यम से नागरिक किन सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं? बी सही जवाब होगा, digital government service.
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट होगा तेरह, इनमें से कौन सी सुविधा एसएसओ लॉगिन में उपलब्ध नहीं है? सही जवाब होगा, सही जवाब इसका होगा आपका बी, बी सही जवाब होगा यहाँ पे ये म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट, क्योंकि एसएसओ में म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट नहीं होता है। रोजगार का रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल, पानी बिल भर सकते हो, एप्लीकेशन फॉर डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी बना सकते हो, मूल निवास, लेकिन ये भी म्यूचुअल फंड नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राज्य सरकार का कौन सा विभाग ईपीडीएस पोर्टल संचालित करता है? Food and civil supply department, सही जवाब ये होगा। और इस एग्जाम का last and second last question है, नागरिक ऑनलाइन माध्यम से रोजगार के लिए कैसे पंजीकरण कर सकते हैं? ये होगा सी सही जवाब होगा, रोजगार की वेबसाइट से कर सकते हैं। सॉरी सी सही जवाब होगा, ए और बी दोनों। आप ई मित्र से भी रोजगार रोजगार के लिए पंजीकरण रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और उसकी विभाग, रोजगार विभाग की वेबसाइट से भी कर सकते हैं। सी सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर होगा नेक्स्ट सोलह, एसएसओ के तहत एक नागरिक पंजीकरण कैसे कर सकता है? सही जवाब होगा सी सही जवाब है। इसमें होगा आपका उपरोक्त सभी भामाशाह आधार कार्ड के नंबर से और भामाशाह के क्रमांक से हो सकता है। तो इस तरीके से हमने इस लेसन में सोलह क्वेश्चन किए हैं और सोलह क्वेश्चन में से आपको लगभग एक से दो क्वेश्चन आने वाले हैं और ये इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। यदि नेक्स्ट वीडियो आपको चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट नाइन नंबर की वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।